नमस्कार, Trending Story With Naghma देख रहे हैं आप। आज बात एक और फिल्म की। फिल्म तो रिलीज़ होने वाली है जनवरी में, लेकिन उसका गाना रिलीज़ हो गया है। जी हाँ, बेशर्म रंग ये नाम है गाने का, जिसकी बड़ी पब्लिसिटी हो रही है। Deepika Padukone, Shah Rukh Khan, एक लंबे समय के बाद Shah Rukh Khan की कोई फिल्म आ रही है तो जाहिर है गाने को लॉन्च किया गया, उसकी पब्लिसिटी हुई। लेकिन आपत्ति क्या इस गाने पे हो गई? ये गाना जो है वो ऐसा क्या चर्चा में आ गया कि इसके ऊपर मध्य प्रदेश के गृह मंत्री बयान देने लगे, मंत्रियों को इसके ऊपर क्या आपत्ति हो गई? तो जो नरोत्तम मिश्रा ने कहा वो ये कि ये गाना जो है इसको सुधारा जाए, नहीं तो हम इसका विरोध करेंगे, क्योंकि गाने में एक आपत्ति ये है कि गाना शायद इस तरह का है जो काफ़ी, जिसमें वल्गर है, जिसमें न्यूडिटी है, या आपत्ति एक इस बात की भी है कि इसमें दीपिका पादुकोण ने एक आध जगह पे कपड़े पहने हैं ऐसे जो ऑरेंज रंग के हैं, यानी कि भगवा रंग के कपड़े हैं। तो इसके ऊपर आपत्ति हो रही है कि ये धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाता है। तो ये आपत्ति हो सकता है आप में से कुछ लोगों को भी इस तरह की आपत्ति हो, लेकिन ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को इस बात की तरफ आपका ध्यान ही ना गया हो, पर अब इस पर जो हंगामा खड़ा होगा उससे ज़रूर ध्यान जाएगा और दो हिस्सों में बटा हुआ दिखाई देगा समाज, कम से कम सोशल मीडिया पे। और आज सुबह से ही ट्विटर पे बॉयकॉट Pathaan, यानी जो फिल्म आने वाली है Pathaan, उसके हैशटैग बॉयकॉट Pathaan वो ट्रेंड कर रहा था। तो फिल्म को अच्छी पब्लिसिटी भी वैसे मिल जाती है इस चीज़ को लेकर, लेकिन उस पर से एक और एंगल है इसमें। उन्होंने यहाँ तक कहा कि दीपिका पादुकोण की मानसिकता तो हमें पता है, ये तो जेएनयू में टुकड़े टुकड़े गैंग के समर्थन में जाके खड़ी हुई थी। अब वो टुकड़े टुकड़े गैंग था, ये कहने वाले गृहमंत्री उसको ये सर्टिफिकेट दे रहे हैं कि वो टुकड़े टुकड़े गैंग था। दूसरे, हो सकता है दीपिका पादुकोण की विचारधारा अलग हो और वो वहाँ पर जाकर अगर खड़ी हुई थी तो इसमें क्या अपराध था कि अगर वो एक लेफ्ट विंग का समर्थन कर रही थी इतने साल पहले, उसके बाद भी उन्होंने फिल्मों में काम किया है। अगर किसी को अब एक्टर्स की विचारधारा क्या है उस हिसाब से क्या ये तय होगा कि उन उनकी फिल्में कौन देखने जाएगा। वैसे ये लोग कर सकते हैं, जिन्हें नहीं पसंद है वो लोग नहीं देखेंगे, पर इस पर एक राजनीतिक बहस खड़ी करना, इसे एक मुद्दा बनाना, ये जो है आपको कितना तार्किक लगता है? क्या हमारे पास और दूसरी कोई मसले नहीं रह गए कि हम हीरोइन एक्टर्स के कपड़ों के ऊपर एक बहस करें कि आ, क्या कपड़े उन्होंने पहने, कैसे कपड़े पहने, वो अब शब्द जो हैं उसमें वो बहुत ही आपत्तिजनक हैं, तो गाने में क्या लिरिक्स। अब ये बात मैं मानती हूँ कि आजकल गाने या फिल्में उनमें जिस तरह के शब्द या जिस तरह की भाषा इस्तेमाल हो रही है उसका जो स्टैंडर्ड है वो गिरता ही चला जा रहा है। और पहले जो बहुत बुरा समझा जाता था वो अब एक तरह से उससे लोगों ने कबूल कर लिया है, वो एक, वो एकदम मेन स्ट्रीम होता जा रहा है, चाहे वो भाषा हो, गाली गलौज हो फिल्मों में, या ऐसे शब्द हों या इस तरह के सीन्स हों। तो ये बदलाव तो धीरे धीरे आया ही है। वो आपको अच्छा बुरा लग सकता है, उस पर आपत्ति हो सकती है, आप परिवार के साथ बैठ के नहीं देख सकते गाने, फिल्में, वो एक अलग बात है। कपड़े का रंग कैसा है उसके, उसको हम अगर धर्म के रंग से देखें, धर्म के चश्मे से देखें और आपत्ति इन बातों पर शुरू करें और उसमें हम एक कोशिश पोलराइजेशन की रहे, तो इसका क्या आपको लगता है कि औचित्य है, क्या मकसद है इसका? दीपिका पादुकोण और शाहरुख खान क्या एक बहाना है जिसकी वजह से एक बार फिर से कुछ आ, समाज को बांटने जैसे मुद्दे खड़े किए जा रहे हैं, या आप लोगों को भी लगता है कि ये बहुत बुरा है? अब जाहिर है कि अगर अच्छा नहीं लगेगा तो फिल्में उसके बाद नहीं चलेंगी, और हो सकता है कि बॉलीवुड की फिल्में इसलिए नहीं चल रही हैं अगर कंटेंट अच्छा नहीं है तो। तो इतनी सी बात है ये, लेकिन इसके ऊपर एक नई बहस शुरू कर दी गई है। हो सकता है कि फिल्म को इससे फ़ायदा ही हो। तो आज बस इतना ही।